जय श्री राम। मेरी भारतीय संस्कृति मानव समाज को बहुत कुछ देती है और भारतीय संस्कृति में, हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में कुछ परंपराएं ऐसी होती हैं जिनको वैज्ञानिक भी मानते हैं, जैसे कि गोत्र परंपरा। एक ब्लड में विवाह ना करना, एक गोत्र में विवाह ना करना, ऐसी ही परंपरा मेरे देश, मेरी संस्कृति में है। गोत्र क्या होता है, आज मेरा छोटा सा ये विषय रहेगा, क्योंकि बहुत से लोगों को ये जानकारी नहीं है कि हमारा गोत्र क्या है। बड़ी अजीब सा महसूस होता है जब पता लगता है कि किसी से पूछते हैं कि गोत्र क्या है, वो व्यक्ति बता ही नहीं पाता है कि मेरा गोत्र क्या है। और ऐसी परिस्थिति में जो है ब्राह्मण लोग जब पूजा पाठ आदि कराते हैं तो किसका कोई भी गोत्र हो, मात्र एक कश्यप गोत्र बोल करके गुजारा कर लेते हैं। तो आज हम थोड़ी सी चर्चा इस बात पर करेंगे कि हम गोत्र वास्तव में है क्या। गोत्र, जिसका दूसरा अर्थ वंश भी है कि मैं, मेरा संबंध किस वंश से है। यह एक ऋषि के माध्यम से शुरू होता है, हमारे पूर्वजों की याद दिलाता है और हमारे कर्तव्यों के बारे में बताता है और एक वंश के रूप में हमारा परिचय होता है। तो ये एक परंपरा है भारतीय संस्कृति की, जो ऋषि मुनियों की देन है। एक गोत्र परंपरा वाले व्यक्ति हमेशा भाई बहन समझे जाते हैं, एक गोत्र में विवाह नहीं होता है। गोत्र मोटे तौर पर उन लोगों के समूह को कहते हैं जिनका वंश एक मूल पुरुष, यानी कि किसी बुजुर्ग, किसी किसी ऋषि, किसी ज्येष्ठ पूर्वज से अटूट जुड़ा होता है। व्याकरण के में भी इस परिभाषा को दिया जाता है, अपातम पौत्र प्रभृति गोत्रम, अर्थात गोत्र शब्द का अर्थ है कि बेटे के बेटे के साथ शुरू होने वाली एक ऋषि की संतान परंपरा गोत्र, कुल, वंश की संज्ञा है, जो उसके किसी मूल पुरुष के अनुसार शुरू होती है। संक्षेप में हम कहें तो मनुस्मृति के अनुसार सात पीढ़ी के बाद सगापन समाप्त हो जाता है और सात पीढ़ी के बाद गोत्र बदला भी जा सकता है। आठवीं पीढ़ी से नया गोत्र आरंभ हो सकता है। इसी कारण से बहुत से सरनेमों में एक कई कई गोत्र पाए जाते हैं, एक ही सरनेम में कई गोत्र आ जाते हैं, उसके ये भी कारण है लोग सरनेम बदल लेते हैं, गोत्र बदलते हैं। सात पीढ़ी के बाद गोत्र बदला जा सकता है।
लेकिन गोत्र की सही गणना का पता ना होने के कारण हिंदू लोग हजारों वर्ष पहले पैदा हुए पूर्वजों के नाम से ही गोत्र चला रहे हैं। ये एक वैसे तो एक अच्छी परंपरा है, क्योंकि हमें शुरू से पता होता है कि हम किसी गोत्र से संबंध रखते हैं, किस ऋषि से मूल रूप से संबंध रखते हैं। अगर मैं इस बात से सहमत नहीं होता हूँ कि सातवीं या आठवीं पीढ़ी में गोत्र बदल दिया जाए तो सगापन भले ही समाप्त हो जाए, लेकिन हमारा ये तो पता होता है ना कि हम किस ऋषि की संतान हैं। अगर हम गोत्र बदल देंगे तो वहाँ हमें ये मालूम नहीं रहेगा कि हम किस ऋषि की संतान हैं। हमारा, हमारी जड़ की खोज, हमारे वंश की खोज, हमारे वंश जो है कहाँ से आरंभ हुआ। तो इसलिए बहुत सी स्थान पर ये लिखा होता है कि सातवीं या आठवीं पीढ़ी के बाद आप गोत्र बदल सकते हैं, लेकिन मैं अपनी विचारधारा के अनुसार मैं इस यहाँ से सहमत नहीं हूँ। हिंदू विधि की मितक्षरा सिद्धांत के अनुसार रक्त संबंधियों को सामान्यतः तो दो भागों में बांटा जाता है। प्रथम वर्ग को गोत्रीय सपिंड गोत्रज कहा जा सकता है। गोत्रीय अथवा गोत्रज जो सपिंड वे व्यक्ति हैं जो किसी व्यक्ति से पितृपक्ष के पूर्वजों अथवा वंशों की एक अटूट श्रृंखला द्वारा संबंधित हो। वंश परंपरा का बना रहना अति आवश्यक है। उदाहरण, किसी व्यक्ति के पिता, दादा, परदादा आदि उसके गोत्रज सपिंड या गोत्री हैं। इसी प्रकार उसके पुत्र, पुत्र आदि भी उसके गोत्री अथवा गोत्रज सपिंड हैं। या यूँ कहिए कि गोत्रज सपिंड वे व्यक्ति हैं जिनकी धमनियों में समान रक्त का संचार हो रहा है। <clears throat> खून से संबंधित दूसरे परवर्ग को अन्य गोत्रीय अथवा भिन्न गोत्रज संपिंड बंधु भी कहते हैं। अन्य गोत्रीय या बंधु वे व्यक्ति हैं जो किसी व्यक्ति से मात्र पक्ष द्वारा संबंधित होते हैं। उदाहरण के लिए भांजा अथवा भतीजी का पुत्र बंधु कहलाएगा। गोत्री से आशय उन व्यक्तियों से है जिनके आपस में पूर्वजों अथवा वंशों की सीधी परंपरा द्वारा रक्त संबंध हो, परंतु यह वंश परंपरा किसी भी और अनंतता तक नहीं जाती है। यहाँ केवल वे ही व्यक्ति गोत्रीय हैं जो समान पूर्वज की सातवीं पीढ़ी के भीतर आते हैं। हिंदू विधि के अनुसार पीढ़ी की गणना करने का जो विशेष तरीका है वो भी भिन्न प्रकार का है। यहाँ व्यक्ति को अथवा उस व्यक्ति को अपने को प्रथम पीढ़ी के रूप में गिनना पड़ता है, जिसके बारे में हमें यह पता लगाना है कि वह किसी विशेष व्यक्ति का गोत्रीय है अथवा नहीं। उदाहरण के लिए एक ए वह व्यक्ति है, मैं ए वह व्यक्ति है जो प्रथम है, ठीक है। अब प्रथम व्यक्ति को हम ए मान लेते हैं। मैं प्रयास करूंगा आपको समझाने का, जिसके पूर्वजों की हमें गणना करनी है। तो ए को एक पीढ़ी अथवा प्रथम पीढ़ी के रूप में गिना जाएगा, उसके पिता दूसरी पीढ़ी में तथा उसके दादा तीसरी पीढ़ी में आएंगे। यह क्रम सातवीं पीढ़ी तक चलेगा। ये सभी व्यक्ति ए के गोत्रीय होंगे। इसी प्रकार हम पितृ वंशाक्रम में पुत्र पौत्र आदि की सातवीं पीढ़ी तक अर्थात क के यानी कि ए के परपोत्र के परपोत्र तक गणना कर सकते हैं। ये सभी गोत्र सपिंड हैं, किंतु केवल इतने ही गोत्र सपिंड नहीं हैं। इनके अतिरिक्त सातवीं पीढ़ी तक जिसकी गणना में प्रथम पीढ़ी के रूप में पिता सम्मिलित है, किसी व्यक्ति के पिता के अन्य पुरुष वंशज अर्थात भाई, भतीजा, भतीजे, पुत्र आदि भी गोत्रज सपिंड हैं। इसी प्रकार किसी व्यक्ति के दादा के छह पुरुष वंशज और परदादा के पिता के छह पुरुष वंशज भी गोत्रज सपिंड हैं। हम इन छह वंशजों की गणना पूर्वांजलि के क्रम में तब तक करते हैं जब तक हम ए के परदादा के परदादा के छह पुरुष वंशजों को इसमें शामिल सम्मिलित नहीं कर लेते। इस वंशावली में गोत्रज सपिंड भी शामिल किए जा सकते हैं, जैसे कि ए की धर्मपत्नी तथा पुत्री और उसका दोता। अब ए के पितृपक्ष के छह वंशजों की धर्मपत्नियां अर्थात उसकी माता, दादी, परदादी, उसके परदादा के परदादा की धर्मपत्नी तक भी गोत्रज सपिंड हैं। सम्यक तथा संकुचित वैदिक निर्वचन के अनुसार गोत्रज सपिंडों की कुल संख्या 57 है, सत्तावन है। अब ए के समान पूर्वज की तेरहवीं पीढ़ी तक के इन पूर्वजों के वंशजों के परे जो व्यक्ति होंगे वे ए के समानोदक होंगे। उनके अतिरिक्त ए के परदादा के परदादा के परे पितृ परंपरा के सात पूर्वज और उस परंपरा में इकतालीसवीं पीढ़ी तक के उनके वंशज भी ए के समानोदक होंगे। समानोदक वे व्यक्ति हैं जिन्हें ए श्राद्ध करता है, समय जल देता है, ठीक है। परंतु व्यापक दृष्टि से समानोदक भी गोत्रीय ही हैं। अब जिनका गोत्र ज्ञात ना हो वो कश्यप गोत्र उनका माना जाता है, क्योंकि ये एक मजबूरी है, मतलब ये एक दिल को समझाने वाली बात है कि कश्यप ऋषि की संतान होने की वजह से जो है काश्यप गोत्र माना जाता है, काश्यप, कश्यप नहीं। गोत्रस्य तव परिज्ञाने काश्यपम गोत्रमुच्यते यस्मादाय श्रुति सर्वा प्रजा कश्यप संभवा। हेमाद्रिक चंद्रिका में ऐसा लिखा है।
गोत्रों की प्रमुखता उस काल में बढ़ी जब जाति व्यवस्था कठोर हो गई और लोगों को यह विश्वास हो गया कि सभी ऋषि ब्राह्मण थे। उस काल में ब्राह्मण ही अपनी उत्पत्ति इन ऋषियों से होने का दावा कर सकते। इसी प्रकार किसी ब्राह्मण का अपना कोई परिवार, वंश या गोत्र नहीं होता था। एक अक्षत्रिय या वैश्य यज्ञ के समय अपने पुरोहित के गोत्र के नाम का उच्चारण करता था। अतः सभी स्वर्ण जातियों के गोत्रों के नाम पुरोहितों तथा ब्राह्मणों के गोत्रों के नाम से प्रचलित हुए। ठीक है, गोत्रों की समानता का यही मुख्य कारण है कि ब्राह्मणों के गोत्र उन्होंने लिए हैं, वो ब्राह्मणों की संतान है, एक ही ऋषियों की संतान है। तो इसमें बहुत से लोग ये प्रश्न करते हैं कि एक ही गोत्र में अलग अलग जातियां कैसे होती हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखें, गोत्रों की समानता का यही मुख्य कारण है कि शूद्र जिस ब्राह्मण और क्षत्रिय परिवार का परंपरागत अनंत काल तक सेवा करते रहे हैं, उन्होंने भी उन्हीं ब्राह्मणों और क्षत्रियों के गोत्र अपना लिए। इसी कारण विभिन्न आर्य और अन्य जातियों तथा वर्णों के गोत्रों में समानता पाई जाती है। एक गोत्र किसी भी वर्ण में हो सकता है, एक गोत्र ब्राह्मण का भी वही हो सकता है, कौशल गोत्र में ब्राह्मण भी है, कौशल गोत्र में क्षत्रिय भी है, कौशल गोत्र में एससी वाले भी हैं, तो खत्री भी हैं, राजपूत भी हैं। तो इस बात में कभी भी संशय नहीं करना चाहिए कि कोई भी गोत्र जो है वो अलग अलग वर्णों में हो सकता है, क्योंकि एक वंश परंपरा का इस बात से संबंध है। तो एक ही गोत्र में विवाह नहीं करना चाहिए, भले ही आपकी वर्ण अलग अलग है लेकिन गोत्र एक है तो भी आप विवाह नहीं कर सकते। ऐसा मेरी भारत की संस्कृति हमें दिशा निर्देश देती है। जय सनातन धर्म, जय।